चलिए शुरू करते हैं। Nalin academy शिक्षा मंत्र पर आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है मेरे दोस्त। चलिए शुरू करते हैं बिहार ssc का practice set नौ। नौ का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने बताइएगा, निम्न में से किस अधिनियम द्वारा केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग किया गया था? बताइएगा, केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग किया गया था, बताइएगा कौन से अधिनियम के तहत? तो याद रखिएगा अधिनियम जो है ऑप्शन नंबर बी भारतीय भारत शासन अधिनियम आपका उन्नीस सौ उन्नीस। याद रखिएगा भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के तहत ये किया गया था, याद रखेंगे। और उस समय के वायरस को, सॉरी वायरस नहीं, वायसराय कौन था? तो चेम्सफोर्ड था, सॉरी वायरस हो गया। वाय, वायसराय कौन था? तो चेम्सफोर्ड था, याद रखिएगा। अगर पूछेगा कि भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के तहत कौन सा वायसराय था, तो चेम्सफोर्ड था। फोर्ड याद रखिएगा, फोर्ड जी, ठीक है। चलिए कल आपको पीडीएफ मतलब जो भी छूटा हुआ है पीडीएफ या उसका आंसर की सब मिल जाएगा कल संडे को, ठीक है। संडे को मैं जो वीकली चलाऊंगा उसमें जो एक्स्ट्रा टाइम बचेगा उसमें मैं आपको, अ, सारा का पीडीएफ आपको अपलोड कर दूंगा। जो छूटा है वो कमेंट भी कर देंगे, ठीक है। दूसरा प्रश्न है भारतीय न्यायिक, ठीक है, भारतीय जो है भारतीय न्यायिक प्रणाली में लोक जनहित याचिका पीआईएल की अवधारणा किस देश से ली गई है? मतलब पीआईएल की जो अवधारणा है किस देश से ली गई है, आप जवाब देंगे, ठीक है। इसका जवाब आप जानते हैं बहुत ही अच्छे से। इसका प्रश्न जो ऑप्शन नंबर दो लगाए वो सही है, ऑप्शन नंबर बी संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है, ठीक है। कहाँ से? तो संयुक्त राज्य अमेरिका यूएस से, ठीक है। क्लियर, आगे चलेंगे। ऐसे संवैधानिक स्रोत अगर पढ़े होंगे तो उसका जवाब इसमें मिल जाएगा आपको। चलेगा तीसरा प्रश्न है, राज्य पुनर्गठन, राज्य पुनर्गठन से संबंधित जेपीजी समिति, जेपीजी समिति ने कब अपनी सिफारिश सरकार के समक्ष पेश किया था? मतलब राज्य, राज्य का जो पुनर्गठन करना जब हो रहा था या संबंधित जो बातें हो रही थी उस समय जेपीजी समिति एक आया था, उस कब सिफारिश जो है सक्षम पेश किया था, अपने मतलब समक्ष जो है सभी के समक्ष जो है पेश किया था, बताइएगा। आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे तो आप जि-, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी लगाया उन्नीस सौ उनचास, उन्होंने सही लगाया, ठीक है। तो याद रखिएगा राज्य का पुनर्गठन के लिए जो है जेपीजी, जेपी जो है जेबीपी जो है, जेबीपी का फुल फॉर्म होता है जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू और याद रखिएगा वल्लभ भाई पटेल, और पी से होता है पट्टाभि सीतारमैया, ठीक है, पट्टाभि, पट्टाभि सीतारमैया, तीनों मिलकर ये समिति चलाए थे, इसीलिए जेबीपी समिति का गठन हुआ था। ये राज्य का पुनर्गठन के लिए समक्ष रखे थे जो कि उन्नीस सौ उनचास में। क्लियर हो गया। गठन की बात अगर करें, गठन बोलेगा तो उन्नीस सौ अड़तालीस बोलिएगा, क्या बोलेगा? उन्नीस सौ अड़तालीस में किया गया। अगर पूछेंगे कि समक्ष पेश किया गया, सिफारिश जो है सरकार के समक्ष पेश किया गया, रखा गया, तो उन्नीस सौ उनचास। कंफ्यूज नहीं होएगा। अगर पूछेगा कि समक्ष पेश किया गया तो उन्नीस सौ उनचास याद रखिएगा, और अगर बोलेगा कि गठन कब किया था तो याद रखिएगा उन्नीस सौ अड़तालीस में ये समिति हुआ था, जेपी समिति गठन हुआ था, याद रखिएगा। क्लियर हो गया। चलेगा।
चौथा प्रश्न, चौथा प्रश्न है भारत शासन अधिनियम 1935। अभी 1919 पढ़े हैं, अब 1935 आ गया। भारत शासन अधिनियम 1935 हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। के तहत प्रस्तावित प्रणाली थी, प्रस्तावित प्रणाली थी, बताइए प्रस्तावित कहाँ की प्रणाली थी, किस तरह की, अखिल भारतीय संघ की, भारत संघ की, संयुक्त भारत की, परिसंघ की, बताइए। तो आप जानते हैं जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए अखिल भारतीय संघ का लगाया उन्होंने सही लगाया, ठीक है। जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए लगाया है उन्होंने सही लगाया है, सही जवाब देंगे, ठीक है। इसमें क्या है, अखिल भारतीय संघ का जो है ये एक तरह से क्या था कि स्थापना किया था ब्रिटेन प्रांत, कौन, ब्रिटिश प्रांत ने किया था। इसकी स्थापना जो है ब्रिटिश प्रांतों ने किया था छह कमिश्नरों द्वारा। क्या किया था, छह कमिश्नर द्वारा रखा गया था, छह कमिश्नर थे जो कि उनके रियासत से मिल, मिलाकर बनाया हुआ था, एक तरह से मिलकर बने थे, ठीक है। यही है, ज़्यादा डिटेल नहीं है। पांचवा प्रश्न, पांचवा प्रश्न आपके लिए है कि सहकारिया आयोग गठित हुआ, ठीक है, सहकारिया आयोग जो है गठित हुआ, ठीक है, समीक्षा के लिए, किसके लिए, समीक्षा के लिए। तो सहकारिया आयोग जो गठित हुआ था वो समीक्षा के लिए, वो बताइए इसमें क्या क्या है, ये जो सहकारिया आयोग है इसमें क्या क्या है, समीक्षा के लिए जो है इसमें दिया हुआ है, इसका आंसर आपके सामने है, ऑप्शन जवाब देंगे, पढ़ने का टाइम है नहीं तो चलिए मैं पढ़ लेता हूँ। इसमें देखिए याद रखिएगा राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के मध्य संबंध होंगे, ठीक है, विधायिका और कार्यपालिका के मध्य संबंधी संबंधों की, कार्यपालिका और न्यायपालिका के मध्य संबंधों की बात होगी, या संघ और राज्यों के मध्य संबंधों की, बताइए इसके लिए सहकारी आयोग गठित हुआ। तो याद रखिएगा जिन्होंने, याद रखेंगे जिन्होंने केवल चार, जिन्होंने केवल चार जो बोला वो सही होगा, मतलब संघ और राज्य के मध्य का संबंध जो होगा वही सहकारी आयोग गठित हुआ था, इसलिए सहकारी आयोग गठित हुआ था, याद रखेंगे। चलेगा, छठे प्रश्न का जवाब जिन्होंने देंगे वो सही देंगे। छठे प्रश्न का बताइए, भारतीय संविधान के महान्यायवादी, ठीक है, महान्यायवादी के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। देखिए महान्यायवादी का अनुच्छेद अगर आप याद किए होंगे, मेरा अनुच्छेद का वीडियो देखे होंगे तो महान्यायवादी का अनुच्छेद मैंने करवाया है, ठीक है। और हाँ, जिन्होंने कमेंट किया था कि मेरा लूसेंट का बुक से मिल नहीं रहा है, तो देखिए मैं क्वेश्चन को कहीं कहीं से पॉइंट आउट करता हूँ, उसके बाद वो क्वेश्चन को मतलब डाल मतलब अपलोड करता हूँ, जिससे कि आपको क्वेश्चन जो मिलता है वो इंपॉर्टेंट होता है, वही आपके सामने दिया जाता है। तो आप लूसेंट लेते हैं उसे अपने खुद रिवाइज कीजिए, और जो मैं दे रहा हूँ बस वो वीडियो आप देखते रहें, आपका रिजल्ट हो जाएगा, बस भरोसा करें और कुछ किताबों से भी और कुछ लिखा करें, ज़्यादा याद होगा, ठीक है। तो बताइए भारतीय संविधान में महान्यायवादी के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है, बताइएगा। तो क्या संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत इसके पद का सृजन किया गया है, क्या ये सही है? अनुच्छेद क्या ये सही है? तो एकदम सही है, इसमें कोई शक नहीं है, ये एकदम सही है। अब बताइए दूसरा है कि यह बिना सरकार की अनुमति के लिए, अनुमति के किसी अपराधी, जो है आपराधिक मामलों में व्यक्ति का बचाव नहीं कर सकता, एकदम नहीं कर सकता, एकदम सही बात है। दूसरा भी सही है, लेकिन तीसरा के बारे चलिए पढ़ते हैं। वह संसद की संयुक्त बैठक में भाग ले सकता है एवं अपना मत भी दे सक भी दे सकता है, नहीं, अपना मत तो दे ही नहीं सकता, ये तो गलत है। तो एक और दो ही सही है, आप याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने लगाया उन्होंने सही लगाया। ठीक है, अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक करें और कमेंट करते रहे मेरे दोस्त। चलिएगा आगे की ओर चलेंगे। सातवां प्रश्न है, पंचायती राज संस्थाओं में पंचायती राज संस्थाओं में आरक्षण संबंधी प्रावधान की चर्चा किस अनुच्छेद के तहत की गई है? किस अनुच्छेद के तहत की गई है बताइएगा। जैसे ही पंचायती राज की बात करेंगे 243 तो याद हो गया, ठीक है, तो 243 सब में है, है ना। देख रहे हैं ऑप्शन में 243 है। सोचिए कन्फ्यूजन यहाँ होता है कि सब चीज़ पढ़ते हुए भी हम लोग आंसर नहीं कर पाते, तो हम लोग को पूरा याद करना पड़ेगा। तो अब बताइए पंचायती राज तो हम 243 जान रहे हैं, लेकिन अब 243 एच है, डी है, ई है, जे है, तो ये तो याद नहीं है, है ना। तो याद रखिएगा अनुच्छेद जो है पंचायती राज की अगर बात करें तो अनुच्छेद ऑप्शन नंबर जो बी लगाए हैं वो सही लगाए हैं। पंचायती राज जो संस्था का आरक्षण संबंधी बात हो रहा है, आरक्षण देने की बात हो रहा है पंचायती राज में, तो याद रखिएगा अनुच्छेद 243 के डी के अंतर्गत हो रहा है। ऐसे अनुच्छेद इसका अगर 243 देखें तो ए से लेके जीरो, मतलब ए से लेके ए से लेके ओ तक है, ठीक है, 243 अनुच्छेद ए से ओ तक है, ठीक है। तो दो इसमें महिलाओं महिलाओं को अनुसूचित जाति जनजाति को आरक्षण संबंधी प्रावधानों का ये 243 डी कहता है, ठीक है। आगे की ओर चलेंगे, आठवां प्रश्न का जवाब देंगे। आठवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा, धन विधेयक के अतिरिक्त, ठीक है, धन विधेयक के अतिरिक्त एक विधेयक जो विधानसभा ने विधानसभा ने प्रथम बार पारित कर दिया, ठीक है, प्रथम बार पारित कर दिया हो, विधान परिषद में कितने समय तक जो है कितने समय तक पड़ा रह सकता है बताइएगा, कितने समय तक पड़ा रह सकता है। तो आप जानते हैं बहुत अच्छे से कि तीन माह, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी लगाया है उन्होंने सही लगाया है, ठीक है। अगर इस बात पे चलें कि अगर पूछते कि धन विधेयक के अतिरिक्त अगर पूछते कि मतलब कितने दिन का, तो तीन माह। अब इसमें सवाल उठता है कि धन विधेयक कितने अनुच्छेद में आता है, तो अनुच्छेद का अगर मेरा वीडियो देखेंगे तो आंसर जवाब देंगे आप। अनुच्छेद बताइए कितना होगा, तो अनुच्छेद याद रखिएगा one ninety, one ninety seven, एक सौ संतानवे, ठीक है, एक सौ संतानवे याद रखिएगा, धन विधेयक है अनुच्छेद में चर्चा करता है, ठीक है। नौवां प्रश्न का जवाब देंगे। नौवां प्रश्न आप देख रहे हैं कि अक्टूबर 1934 में, अक्टूबर 1934 में कहाँ कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना की गई बताइएगा। अक्टूबर जो 1934 में कहाँ कांग्रेस समाज पार्टी जो है समाजवादी पार्टी की स्थापना की गई, कहाँ की गई, कौन से हमारे भारत के राज्य में, कौन से राज्य में किया गया था ये बताएंगे। तो आप जानते हैं, आप बिहार का नाम सुने हैं, बिहार में पटना है, राजधानी है बिहार के, तो वही उसी जगह किया गया था कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना, जो कि अक्टूबर 1934 में।
ठीक है, अब बात यहाँ उठता है कि कौन थे भाई इसके जो प्रमुख नेता कौन थे, तो याद रखिएगा इसके प्रमुख नेता थे आपके बिहार के जयप्रकाश नारायण जी थे, आचार्य नरेंद्र देव थे और मीनू, मीनू मसानी इनके प्रमुख नेता थे। तो जयप्रकाश जेपी याद रखिएगा, नरेंद्र एनडी नरेंद्र देव हैं याद रखिएगा, मीनू, मीनू, मीनू मसान एमएम हैं याद रखिएगा। ये तीनों मिलकर ये संगठन स्थापना किए थे ये पार्टी का, ठीक है, 1934 में। क्लियर, सिर्फ सुन लीजिएगा, ऐसे ही याद हो जाएगा। चलिए दसवां प्रश्न, रेड क्लिफ समिति किसके लिए नियुक्त की गई थी? अब रेड क्लिफ जैसे ही बात होती है तो रेड क्लिफ याद कीजिए कि भारत पाकिस्तान का ये चिन्ह बना था। रेड क्लिफ एक जो अंग्रेज था, उन्होंने उसने ही अंग्रेज पाकिस्तान और इंडिया के बीच का लकीर बन गया था, उसी के नाम पर रख दिया गया था। तो रेड क्लिफ समिति किसके लिए नियुक्त हुई? तो इसमें आपको मैंने तो बता दिया, इसमें आप सोचिए आंसर तो डायरेक्ट दे सकते हैं आप, बताइए। तो आप जानते हैं option number D, Bharat Pakistan के बीच की सीमा को निर्धारित करने के लिए ये बना था रेड क्लिफ। क्लियर, इसमें तो जवाब देना ही नहीं कुछ था। ग्यारहवां प्रश्न का जवाब देंगे। ग्यारहवां प्रश्न है गिल्टी मैन ऑफ इंडियाज, याद रखिएगा guilty man of India's partition, याद रखिएगा guilty man of India's partition पुस्तक किसने लिखी, बताइएगा किसने लिखा है ये बताएंगे, किसने लिखा है ये बताइएगा। तो जैसे ही आप जान जाइए, जान जाइए जिनमें राम हो, मनोहर हो, लोहिया हो, उन्होंने ही ये लिखे हैं। याद रखिएगा राम मनोहर लोहिया ने क्या लिखे हैं, guilty man of India's partition, याद रखिएगा इंडियाज पार्टीशन। जैसे ही guilty man of India's partition की बात हो, राम मनोहर लोहिया की बात करेंगे। ठीक है, अब बात सवाल उठता है कि कब हुआ था भाई, डेट वर्ष तो बताएगा, तो वर्ष याद रखिएगा 1960, मतलब 1960, मतलब 1960 में। ठीक है, 1960 में। आगे चलेंगे, बारहवां प्रश्न का जवाब देंगे। बारहवां प्रश्न आपके लिए है कि किस वर्ष दासता को अपराध घोषित किया गया था? दासता को, दास जो होता है ना, दासता को कब अपराध घोषित किया गया था? तो ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने दिया है, ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने दिया है वो गलत दिए होंगे। ठीक है, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है उन्होंने भी गलत दिया है, जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है उन्होंने भी गलत दिया। याद रखिए जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया 1860, उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखेंगे। तो याद रखिएगा भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत, याद रखिएगा 1860 में जब आया था भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत दासता का, दासता को अपराध घोषित किया गया था, याद रखेंगे। सत्रह सौ नवासी ईस्वी में यह घोषणा जो है, घोषणा जो किया गया था, बंगाल के दासों के जो निर्यात को बंद कर दिया था ना दासों का, उस पर यह हुआ था। तो उस समय से चल रहा था। तो एक्ट अगर पूछ दे आपसे कि कौन से एक्ट के तहत, तो 1843 के एक्ट हुआ था। ठीक है, उसमें उस समय गवर्नर जनरल कौन था, लॉर्ड लॉर्डर, याद रखिएगा लॉर्ड एलेन, एलेन का नाम सुने, एलेन किसका नाम सुने, एलेन का नाम सुने, वही था, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं, चलेंगे तेरहवां प्रश्न, कांग्रेस के, कांग्रेस के किस स्थान पर, ठीक है, कांग्रेस के किस स्थान पर हुए अधिवेशन में गोपाल कृष्ण गोखले को विपक्ष की नेता की उपाधि दी गई थी? बताएंगे कांग्रेस के किस, अ, मतलब किस स्थान पर हुए अधिवेशन में गोपाल कृष्ण गोखले को विपक्ष की नेता, नेता की उपाधि दी गई थी, नेता की उपाधि जो है दिया गया था, बताएंगे तो इसका आंसर आप जवाब दे सकते हैं। तो याद देखिएगा जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी बनारस, जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया उन्होंने सही दिया है, गलत नहीं दिया है। अब अधिवेशन अगर पूछते तो आप याद रखिएगा इक्कीसवां अधिवेशन, क्या अधिवेशन, इक्कीसवां अधिवेशन 1905, याद रखेंगे। गोपाल कृष्ण जो गोखले के विपक्ष, विपक्ष की नेता की उपाधि जो दी थी उस किस कांग्रेस अधिवेशन में, तो याद रखिएगा बनारस के अधिवेशन में हुआ था, इक्कीसवां अधिवेशन था 1905 में, ठीक है, क्लियर। आगे की ओर चलेंगे, आगे की ओर चलेंगे, 14 का आंसर का जवाब देंगे। 14 है कि गांधी जी द्वारा रॉयलेट एक्ट के विरुद्ध विरोध में कब पूरे देश में हड़ताल का आयोजन किया गया था? हड़ताल का आयोजन किया गया था। 14 का आंसर का जवाब देंगे, जिन्होंने 14 का आंसर का जवाब दिया तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए 6 अप्रैल 1919 को। याद रखिएगा 13 अप्रैल को बताइए क्या हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, है ना। अब बताइए कि गांधी जी द्वारा जो रॉयल एक्ट हुआ था के विरुद्ध विरोध जो शुरू हुआ था, याद रखिए पूरे देश में जो हड़ताल का आयोजन शुरू किया गया था वो 6 अप्रैल 1919 में किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। अगर पूछे रॉयल एक्ट कब आया, तो रॉयल एक्ट अगर पूछे तो याद रखिएगा 19 मार्च को आया था, तभी तो 6 मार्च को शुरू किए, 6 अप्रैल को शुरू किए, तो 19 मार्च 1919 को रॉयल एक्ट आया, ठीक है, क्लियर, जरूरी है। और 6 अप्रैल 1919 को पूरे देश में हड़ताल का आह्वान कर दिए गांधी जी, याद रखिएगा, यही इनका था। तो इतना ही जानकारी लेते हैं। आप जलियांवाला बाग बताइए कि कब हुआ था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना। चलिए मेरे दोस्त, थोड़ा सा अपलोड होने का कारण है कि नेट थोड़ा स्लो चल रहा है, इसलिए अपलोड होने में लेट होगा, तो टेंशन नहीं लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पंद्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे। भारतीय, भारत सरकार अधिनियम 1935 ईस्वी को गुलाम, गुलामी का अधिकार पत्र किसने कहा? गुलामी का अधिकार का पत्र किसने कहा था? भारत, भारतीय शक-, सरकार अधिनियम 1935 को बताइएगा किसने कहा था, ये बताइएगा। आपके सामने चार ऑप्शन है, उन्होंने बताइए किन्होंने कहा था। पंद्रहवां प्रश्न का जवाब दीजिए। तो जानते हैं जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, याद रखिएगा। अगर जवाहरलाल नेहरू ने यही कहा था कि गुलामी का अधिकार है, ये याद रखेंगे। चलेंगे आगे की ओर, सोलहवां प्रश्न की ओर चलेंगे, फटाफट खत्म करेंगे और फटाफट आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहेंगे, कमेंट को मैं देखता रहूँगा। बिहार में, बिहार में लोटा विद्रोह, याद रखिएगा बिहार में लोटा विद्रोह। अगर मेरा बीपीएससी वाला जो भी प्लेलिस्ट बिहार का बना हुआ है, अगर आप वो देखोगे तो जरूर इसका जवाब देंगे, ऐसे मैंने करवा दूंगा, टेंशन नहीं लेना है। याद रखिएगा बिहार में लोटा विद्रोह 1856, किस स्थान पर हुआ बताइएगा। बिहार में लोटा विद्रोह जो है अठारह सौ छप्पन किस स्थान पर हुआ बताइएगा, किस स्थान पर हुआ हुआ था ये पूछने का मतलब है। सोलहवां प्रश्न का जवाब देंगे आप, कमेंट बॉक्स पे है मेरा, याद रखिएगा मुजफ्फरपुर में। कहाँ? मुजफ्फरपुर में अठारह सौ छप्पन में हुआ था, याद रखिएगा। आगे की ओर चलेंगे। अगर पूछेगा कि देखिए लोटा विद्रोह को पित्तल के लोटा के स्थान पर मिट्टी के लोटा दिया जाने लगा था कैदियों को, याद रखिएगा। चलेंगे आगे चलेंगे। सत्रहवां प्रश्न है कि अकबर के शासनकाल में बिहार कितने सरकारों में विभाजित था, मतलब कितने सरकारों में विभाजित किया गया था ये बताइएगा। सत्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे सत्रह, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी सत्रह, याद रखेंगे। मुगल अगर पूछे मुगल शासक अकबर का जो है जो पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में बिहार पर आक्रमण कर, याद रखिएगा कब आक्रमण किया था बिहार पे, तो याद रखिएगा पंद्रह सौ चौहत्तर में, याद रखेंगे आक्रमण कर दिया था। और पंद्रह सौ छिहत्तर में याद रखेंगे पंद्रह सौ छिहत्तर में याद रखेंगे पटना पर अधिकार कर लिया था कौन? अकबर। याद रखेंगे पंद्रह सौ चौहत्तर पे तो आक्रमण किया, याद रखिएगा। और पंद्रह सौ छिहत्तर में एक तरह से दो साल बाद कहिए कि वो अधिकार कर लिया था पटना पे, याद रखिएगा। और पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी तक बिहार के मुगल साम्राज्य का एक प्रांत घोषित कर दिया था पंद्रह सौ अस्सी में, याद रखिएगा। यही है, ये ज़्यादा जरूरी था इसलिए याद रखिएगा। चलिएगा, नहीं अगर समझ में आया तो दोबारा सुन लीजिएगा इस वीडियो को, याद पता चल जाएगा। सल्तनत काल में मंत्रिपरिषद को क्या कहा जाता है बताइएगा। सल्तनत जो है, सल्तनत जो सन, सल्तनत काल याद रखिएगा दिल्ली का जो है काल को मंत्रिपरिषद को क्या कहा जाता है। उसके शासन काल में जो है दिल्ली सल्तनत जो था या गुलाम वंश कहिए, उस समय जो था मंत्रिपरिषद को क्या कहते थे उस समय बताइएगा। उन लोग अपने मंत्रिपरिषद को क्या कहता था, तो याद रखिए मजलिस ए खलवत, याद रखिए मजलिस ए खलवत कहता था, याद रखिए ऑप्शन नंबर बी मजलिस ए खलवत कहता था, याद रखेंगे। आगे की ओर चलेंगे। ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने लगाया उन्होंने सही लगाया। उन्नीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। उन्नीसवां प्रश्न का निम्नलिखित में से ऋग्वेद काल में किस काल किस नदी को किस नदी को हिरण्य कहा गया है बताइएगा। हिरण्य कहा गया है, बताएंगे हिरण्य कहा गया है, बताइएगा। निम्नलिखित में से ऋग्वेद काल के किस नदी को हिरण्य हिरण्य कहा गया है बताएंगे। उन्नीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा सिंधु, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी सिंधु। बीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। बीसवां प्रश्न है बताइए कि भगवान महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? भगवान महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था बताइएगा। तो याद रखिएगा भगवान जो है, अगर भगवान महावीर का पूछे तो कौन है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी जामिल। जामिल जो है दामाद भी था एक तो या, याद रखिएगा। महावीर के बारे में जान लीजिए, चौबीसवें तीर्थंकर थे, सिर्फ सुन लीजिएगा, चौबीसवें तीर्थंकर और अंतिम तीर्थंकर भी कह सकते हैं इनका, याद रखिएगा। मैंने जैन पे हमेशा स्पेशल एमसीक्यू करवाया हूँ, अगर जाइएगा सर्च कीजिएगा तो आ जाएगा। महावीर का जन्म याद रखिएगा पाँच सौ चालीस ईस्वी में ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो वैशाली के कुंडल ग्राम में हुआ था, याद रखिएगा कुंडल ग्राम में हुआ था, याद रखिएगा। अगर पूछे कि महावीर का पिता का पिताजी का नाम क्या था तो याद रखिएगा जात्रिक कुल के थे, ठीक है। पिता जो है, पिता का नाम उनका सिद्धार्थ था, याद रखेंगे। अगर महावीर का पिता का नाम पूछे तो बताइएगा सिद्धार्थ था। उनका जात्रिक कुल के थे, किस कुल के थे? जात्रिक कुल के थे, मतलब सरदार थे, ठीक है। माता जो थी त्रिशला थी, माता उनका, माता का नाम क्या था? त्रिशला, याद रखेंगे।
ठीक है, माता का नाम क्या था इनके, महावीर के माता का नाम क्या था, याद रखिएगा, ये तो आंसर आप जान रहे हैं। माता का नाम त्रिशला, टी से त्रिशला याद रखिएगा, टी से त्रिशला, और पिता का नाम एस से सिद्धार्थ याद रखेंगे। ठीक है, इतना याद रखिएगा। और ये दामाद था, ठीक है, कौन, जामिल जो था दामाद था, याद रखिएगा, याद रखिएगा। ठीक है, और ये जो त्रिशला जो इनकी माँ थी जो महावीर की, उनकी माँ का नाम त्रिशला था, तो जो कि लिच्छवी की जो कि राजा की चेटक की बहन थी, लिच्छवी का राजा जो चेटक था उसकी बहन थी। बस इतना याद रखिएगा, ज़्यादा बहुत ज़्यादा है। फिर चलेंगे इक्कीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। इक्कीसवां प्रश्न, जब ग्रीनविच में दोपहर के, ठीक है, जब ग्रीनविच में दोपहर के एक बजा हो तो उस समय भारत का मानक समय क्या होगा? भारत का मानक समय बताइए, ग्रीनविच पे के दोपहर के एक बजे हो तो बताइए उस समय भारत का मानक का जो समय होता है ग्रीनविच क्या होगा, बताइएगा। इक्कीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए। तो शाम के साढ़े सात बजे, याद रखिएगा, शाम के साढ़े सात बजे नहीं होगा, गलत। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, शाम के साढ़े छः बजे। याद रखिए जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया उन्होंने सही दिया। थोड़े से मैं कंफ्यूज कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा ट्राई करना बनता है, क्योंकि ऐसे ही सवाल को कंफ्यूज किया जाता है। बताइएगा पृथ्वी की अपनी कक्ष में, पृथ्वी की अपनी कक्ष में सूर्य से निकटतम दूरी को कहा जाता है, बताइएगा सूर्य के निकटतम दूरी को क्या कहेंगे? बाईसवां प्रश्न बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, याद रखिएगा। बताइएगा पृथ्वी की अपने कक्ष से जो है कक्ष में सूर्य के निकटतम दूरी को क्या कहते हैं? बाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे। जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी उपसौर दिया उन्होंने सही दिया, जिन्होंने उपसौर दिया है उन्होंने सही दिया है। याद रखिए पृथ्वी के अपने कक्ष में सूर्य के निकटतम दूरी जो होता है उपसौर हम लोग जो कहते हैं वो यह घटना जो आपको घटेगी तीन जनवरी को घटता है। कब घटता है? तीन जनवरी को, जनवरी को, ठीक है, तीन जनवरी को घटता है। याद रखेंगे इस समय जो है ना पृथ्वी के न्यूनतम दूरी होते हैं, क्या होते हैं? पृथ्वी का जो है न्यूनतम दूरी होता है, याद रखेंगे। और अगर इसी में देखिए अपसौर का आप देख रहे हैं, अपसौर जो है आपको ये घटना जो घटेगा चार जुलाई को घटेगा, क्योंकि इस समय जो है सूर्य एवं पृथ्वी के मध्य अधिकतम दूरी होता है, ये दूरी अधिकतम हो जाता है, ठीक है, और ये न-, दूरी जो है नज़दीक हो जाता है तीन जून के, तीन जनवरी को, याद रखिएगा, और चार जुलाई को, जुलाई को याद रखेंगे। यही अंतर है, अपसौर में चार जुलाई को दूरी हो जाता है, अगर निकटतम पूछे तो उपसौर होगा, और अगर पूछे कि अधिकतम दूरी तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा, अपसौर हो जाएगा। क्लियर? ये सब पूछता है इसलिए कंफ्यूज नहीं होएगा, इसलिए बता दिया। दक्षिणी भारत का सर्वोच्च शिखर का नाम क्या है? दक्षिण भारत का सर्वोच्च शिखर आप जानते हैं, ये मैंने करवाया है आपको, दूसरा प्रकाशन का जो प्रैक्टिस सेट करवाया था उसमें था। और जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया उन्होंने सही दिया। क्यों? अन्नाई मुडी, ये केरल में है, याद रखिएगा केरल की है, याद रखिए केरल में है, केरल, ठीक है, ऐसे नहीं शॉर्ट में लिखेंगे तो ज़्यादा बेटर है। ऑप्शन नंबर डी केरल, कैसे केरल याद रखिएगा, ठीक है। अन्नामुडी, तो दक्षिण भारत का सर्वोच्च शिखर का नाम क्या है? अन्नामुडी, जो कि के से केरल में है, याद रखेंगे, ठीक है। इसके बारे में चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं। दक्षिण भारत का सर्वोच्च शिखर है, ये तो आप क्लियर हो गए। इसके बारे में थोड़ी सी क्या है कि यह दक्षिण भारत की और याद रखिएगा ये दक्षिण भारत का तो है, डी से दक्षिण, और दक्षिण भारत की है, लेकिन और भी पश्चिम, पी से पश्चिम घाट का, पश्चिम घाट का, घाट की सबसे ऊंची चोटी है। पश्चिम घाट की भी अगर पूछे, पी से पश्चिम घाट की भी है, दोनों की कितनी अगर पूछे पश्चिम घाट की, मतलब दोनों का अगर मिला के बताएं, या अगर पश्चिम घाट की अगर फीट पूछे तो आप बताइएगा 88, याद रखिएगा आठ सौ एटी एट फोर्टी थ्री, याद रखिएगा एटी एट फोर्टी थ्री याद रखेंगे, ठीक है। ऐसे याद करिएगा अट्ठासी अट्ठासी तैंतालीस, याद रखिएगा इतना फीट है, याद रखेंगे, सबसे ऊंची चोटी है, याद रखेंगे। और दक्षिण का हिमालय भी कहा जाता है इसे, याद रखिएगा। दक्षिण का हिमालय किसे कहते हैं? तो अंडा अनाईमुडी को, याद रखिए। चौबीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है भ्रंश घाटी से प्रवाहित होती है? कौन सी नदी जो है आप बताइए कि भ्रंश घाटी से प्रवाहित होती है मेरे दोस्त? तो आप जानते हैं भ्रंश घाटी की अगर बात करेंगे तो हम अपने नर्मदा को याद रखेंगे। किसे याद रखेंगे? नर्मदा को। एक और नदी है हमारा ताप्ती, उस ताप्ती नदी को तो भूलना ही नहीं है मेरे दोस्त। दोनों जो है भ्रंश घाटी से निकलती है, याद रखिएगा। नदी जो है नर्मदा नदी जो है हमारा, ये जो पश्चिमी दिशा में बहती है, किधर बहती है? पश्चिम दिशा में, याद रखिएगा। पी से पश्चिम याद रखिएगा, प से पश्चिम दिशा में बहती है, याद रखेंगे। यह नर्मदा नदी तो आप जानते हैं एमपी, मतलब एमपी मतलब मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के जो है कौन से जिले से, तो ए याद रखिएगा, ए से अनु अनुपपुर, अनु अनुपपुर जगह है, जिला है जो कि अमरकंटक है, याद रखिएगा। अमरकंटक के पठार से अ और पी, ए पी मतलब अमरकंटक पठार से उत्पन्न होती है, याद रखेंगे। क्लियर हो गए, इतना ही याद रखेंगे, ज़्यादा जरूरी नहीं है। हाँ, एक ज़्यादा जरूरी है कि नर्मदा नदी पे, याद रखिए नर्मदा नदी पे एक परियोजना है जो कि सरदार सरोवर परियोजना है, सरदार सरोवर जो है सरोवर परियोजना है, याद रखेंगे, बस इतना याद रखिएगा, ये ज़्यादा जरूरी था। चलेंगे, चलिए सूची वन का मिलान सूची टू से करें और सही उत्तर चुनिए। बताइए सूची वन में समुद्री धारा, याद रखिएगा सूची टू में महासागर, याद रखिए सूची टू में समुद्री धारा है, सूची टू में महासागर बताएंगे। तो सूची समुद्री धारा एक तरफ बताना है और महासागर बताना है, बहुत ईजी प्रश्न है, आप बताएंगे। चलिए मैं कोशिश करता हूँ कि आप बताइए, जो आपको याद हो वो करिए। तो अगुलहास धारा, अगुलहास धारा की अगर बात करें तो ये हिंद महासागर में है। कहाँ है? तो हिंद महासागर, तो हिंद महासागर तो सामने है, तो आपका ये तो आपको ए यहाँ हो गया, जहाँ देखिए तो या ए का ए होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर तो सी ही सही हो गया, कुछ तो और है ही नहीं है ना। लेकिन चलिए मिलाते हैं। एलनीनो, एलनीनो धारा जो है आपको दक्षिणी प्रांत में है, कहाँ है? दक्षिणी प्रांत में है, आपका बी यहाँ है। क्या मैंने सही बोला? एकदम सही बोला, ठीक है। क्यूरोसिया धारा, क्यूरेशिया धारा जो है आपका कहाँ है? उत्तरी प्रांत में है। कहाँ है? तीसरा देखिए यहाँ है, उत्तरी प्रांत में है, ठीक है, देख रहे हैं उत्तरी प्रांत में है। और बना वेग वेंगुएला धारा जो है आपका दक्षिणी अटलांटिक में है, आपका दो हो गया। चलिए ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो गया। चलेंगे आगे, बहुत ईजी प्रश्न था, कोई दिक्कत नहीं हुई। चलिए आगे चलते हैं।
आगे बताइए, आगे का प्रश्न का जवाब दीजिए, आगे का प्रश्न का जवाब देंगे, सोचेंगे नहीं, आगे का प्रश्न का जवाब दीजिए। बुशमैन जनजाति, याद रखिएगा बुशमैन जनजाति पाए जाते हैं। मैंने ये सेट प्रैक्टिस में जो है क्वेश्चन के समय समझाया था। बताइएगा बुशमैन जनजाति पाए जाते हैं, बुशमैन, जैसे ही बुशमैन की बात हो तो बताइएगा कौन होगा, कहाँ का, तो याद रखिएगा कालाहारी रेगिस्तानी में। कहाँ होगा? कालाहारी रेगिस्तान में होगा, याद रखिएगा कालाहारी, ऐसे रेगिस्तान कहिए चाहे मरुस्थल कहिए, तो बुशमैन जनजाति पाए जाते हैं कालाहारी रेगिस्तान में। याद हो गया कैसे काला, याद रखेंगे। अब बात उठती है कि और भी होने चाहिए, है ना, तो और भी होना चाहिए तो कहाँ कहाँ होना चाहिए, हम्म? तो बताइए थार कहाँ है, आप कमेंट करेंगे। थार रेगिस्तान कहाँ है, गोबी रेगिस्तान कहाँ है, सहारा रेगिस्तान कहाँ है। ऐसे जनजाति के बारे में अगर बताऊँ तो थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, ये तो आपको रेगिस्तान है कहाँ कहाँ है, चलिए थोड़ा सा बता देता हूँ। इसका आंसर तो आप बी दे दिए, इसे चलिए एक शॉर्ट क्लिप में दे दूंगा, छोड़िए आगे चलते हैं। चलिएगा सत्ताईसवां प्रश्न का जवाब देंगे, वह कौन सी नदी है जिसका उद्गम एवं मुहाना भारतीय गणराज्य में है? बताइएगा भारतीय गणराज्य में है, बताएंगे आपका इसका आंसर का जवाब दीजिएगा। वह कौन सा नदी है जिस, जिसका उद्गम का मुहाना भारतीय गणराज्य में है, जो कि भारत में ही है, बताइएगा गणराज्य में हुआ है, बताइएगा। तो आप जानते हैं दक्षिण की सबसे लंबी नदी गोदावरी, मतलब कहने का मतलब भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी जो है गोदावरी। मैंने आज ही ये वन लाइनर में करवाया था, देखिए प्रीवियस ईयर में आ गया। अगर मेरा सार संग्रह देखे होंगे क्वेश्चन बैंक जो आज मैंने अपलोड किया वीडियो, वो अगर देखे होंगे बारह बजे, तो ये पक्का आप आंसर दीजिएगा कि कौन सा जिसका उद्गम मुहाना भारतीय गोदावरी में है, जो कि आपकी भारत की सबसे दूसरी लंबी नदी है, जो कि ऑप्शन के अनुसार प्रथम थी। ठीक है, मैंने समझाया था। दक्षिण का गंगा भी कहते हैं किसे? गोदावरी को, याद रखिएगा। कावेरी को भी कहा जाता है, लेकिन दक्षिण का गंगा अगर कहें तो गोदावरी को भी कहते हैं, याद रखिएगा। यह भारत के प्रायद्वीप की एक प्रमुख नदी है, प्रायद्वीपीय एक प्रमुख नदी है, याद रखिएगा। जिसका उद्गम अगर पूछे तो याद रखिएगा भारत राज्य में होता है, याद रखिएगा। यह कहाँ से निकलता है? तो आप जानते हैं नासिक के त्र-, त्र्यंबकम पहाड़ी से निकलता है, त्र्यंबकम पहाड़ी से निकलता है। कहाँ से? टी से त्र्यंबकम पहाड़ी से निकलता है, नासिक के, नासिक मतलब महाराष्ट्र, याद रखेंगे। इसकी अगर लंबाई पूछे तो 1465, याद रखिएगा 1465 है किलोमीटर की लंबाई है, याद रखिएगा। इसका सहायक नदी अगर पूछे गोदावरी का, सिर्फ सुनते जाइए, सहायक नदी अगर पूछे तो प्राणहिता, प्राणहिता, पी से प्राणहिता याद रखिएगा, पेंग गंगा, पी से पेंग गंगा, पी पी याद रखिएगा। और मंजरा, मंजरा एम से मंजरा सहायक नदी है। इंद्रावती सबसे फेमस, इंद्रावती सहायक नदी है। सबरी सहायक नदी है, बहुत सारे और भी हैं। तो चलिए इतना ही।
चलेंगे अट्ठाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे। प्रमुख मत्स्य मत्स्य क्षेत्र ग्रैंड बैंक स्थित है, बताइएगा। प्रमुख मत्स्य क्षेत्र जो है ग्रैंड बैंक स्थित है, कहाँ स्थित है बताइएगा। अट्ठाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी लगाया उन्होंने सही लगाया, उत्तर अटलांटिक महासागर में, याद रखिएगा उत्तर, उत्तर अटलांटिक महासागर में, याद रखिएगा ये स्थित है। याद रखेंगे विश्व की सबसे संपन्न मछली पकड़ने का क्षेत्र है, याद रखिएगा। ये जो मत्स्य क्षेत्र जो है अटलांटिक हमारा, वो याद रखिएगा एक तो सब बैंक बना है, क्यों बना है? क्योंकि ये विश्व का सबसे संपन्न मछली पकड़ने का क्षेत्र है, याद रखेंगे, ठीक है। और इसके लिए जानते हैं दो चीज, मतलब एक बैंक उथेल समुद्र क्षेत्र बना है, एक बैंक ग्रैंड, देखिए मतलब बैंक ग्रैंड जो ग्रैंड, ग्रैंड बैंक है और डोगरा बैंक उथेल समुद्री क्षेत्र है, याद देखिएगा उथेल समुद्री क्षेत्र। ठंडा और गर्म पानी की धारा मिलती है, याद रखिएगा। इसी जगह आपको जो है जहाँ पे ठंडा गर्म पानी मिलती है वहाँ पे मछली पकड़ने का सबसे अच्छा सुविधा होता है, और जो कि इसी जगह है। चलेंगे उनतीसवां प्रश्न, उनतीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा, मुद्राएं जो है कृत्रिम सम-, कृत्रिम, कृत्रिम समझी जाती है? कौन सी ऐसी मुद्रा, मुद्राएं या मुद्रा कहिए कृत्रिम समझी जाती है या समझी मतलब जाती है, कौन सी मुद्रा ऐसी है जो कि समझी जाती है? तो आप जानते हैं एस डी आर, याद रखिएगा एस डी आर जो है आपकी जो है ये क्या है, कृत्रिम मुद्रा कहलाती है। याद रखिएगा स्पेशल ड्राइंग राइट, याद रखिएगा स्पेशल, याद रखेंगे एस से स्पेशल, डी से ड्राइंग, आर से राइट्स, याद रखिएगा राइट, राइट्स कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ये किसके तहत लाया जाता है? तो I am F, मतलब I am F मतलब होता है, अब जानते हैं उसका क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के तहत ये लाया जाता है, लेन देन किया जाता है। याद रखेंगे। चलेंगे आगे की ओर। तीसवां प्रश्न बताइएगा, भारतवर्ष में सिक्कों की ढलाई होती है। भारतवर्ष में जो बताइए सिक्कों की ढलाई होती है। तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी लगाया उन्होंने सही लगाया है, जिन्होंने डी लगाया है उन्होंने सही लगाया है। मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, याद रखेंगे मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद भारतवर्ष में सिक्कों की ढलाई होती है, मुंबई, कोलकाता और हैदराबाद, याद रखेंगे। इकतीसवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा। इकतीसवां प्रश्न आपके सामने है कि बाजार के अस्तित्व के लिए सबसे अनिवार्यता क्या है? अनिवार्य जो है क्या है बताइएगा। बाजार के अस्तित्व के लिए सबसे अनिवार्य क्या है? इकतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी कीमतें हैं उन्होंने सही जवाब दिया है। चलेंगे आगे की ओर। ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपका कि पी एम, ठीक है, पी एम, पी अलग है, एम अलग है, कुसुम योजना का उद्देश्य है, क्या उद्देश्य है ये बताइएगा। तो ये जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी लगाया उन्होंने सही लगाया। किसानों को डीजल, याद रखिए किसानों को डीजल और केरोसिन पर निर्भरता समाप्त करना तथा पंप सेटों को सौर ऊर्जा से जोड़ना ही इनका क्या था, योजना का उद्देश्य था, याद रखेंगे। अब इसी योजना की अगर शुरुआत पूछें तो पीएम के द्वारा किया गया, पीएम कुसुम योजना के तहत। तो इसमें देखिए प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा नाम है इसका, ऊर्जा पूरा नाम है, ऊर्जा सुरक्षा उत्थान महा, महा अभियान है जो कि 2019 में हुआ था। अब पूछेगा कि पीएम कुसुम योजना कब शुरू हुई, तो 2019 में, बता दीजिएगा ना। चलिए आगे चलते हैं। तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक बेरोजगारी के लिए उत्तरदायी नहीं है? बेरोजगारी के लिए उत्तरदायी नहीं है, बताइएगा कौन सा ऐसा है जो कि बेरोजगारी के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होना ही बेरोजगारी के लिए नहीं है, याद रखिएगा। ठीक है, ये जैसे जनसंख्या का तीव्र वृद्धि होना, कौशल अभाव होना, इस तरह का जो का जो है बेरोजगारी का उत्तरदायी कारक होता है, लेकिन ये जो है बेरोजगारी के लिए उत्तरदायी नहीं है। प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होना ये बेरोजगारी का चिन्ह नहीं है, लेकिन ये सब है। कौशल का अभाव हाँ होता है, जनशक्ति नियोजन का अभाव ये भी है। ठीक है, ये सब बेरोजगारी का अभाव है। चलिए चौंतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। चौंतीसवां प्रश्न है कि बिहार में पंचायत निकायों में महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण किस वर्ष प्रदान किया गया था? बताइए किस वर्ष पचास प्रतिशत प्रदान किया गया था? तो बताएंगे इनका आंसर। तो याद रखिएगा जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया दो हज़ार छः, दो हज़ार छः, उन्होंने सही दिया है, क्योंकि ये आपको बताया गया, बताया गया था पंचायती राज दो सौ तैंतालीस डी के तहत, डी के तहत महिला अनुसूचित जनजाति, जनजाति के तहत ये चलता है, उसी के तहत ये महिलाओं को स्पेशली दिया गया था। याद रखिएगा महिलाओं को स्पेशल दिया गया था दो सौ तैंतालीस अनुच्छेद के तहत जो है महिलाओं को पचास प्रतिशत दिया गया था, याद रखेंगे। दो हज़ार छह में लेकिन दिया गया, याद रखिएगा महिलाओं के लिए अनुसूचित जनजाति आरक्षण है, लेकिन महिलाओं के लिए फिफ्टी परसेंट ये किया गया था। चलिएगा पैंतीसवां प्रश्न, भंडारी समिति, ठीक है, भंडारी समिति किससे संबंधित है? भंडारी जो समिति है वो किससे सम, जो है, जो है संबंधित है, ये बताइए। तो भंडारी सम, जो है आप जानते हैं वो जो आपका याद रखिए क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के पुनः संरचना, संरचना से संबंधित है, याद रखिएगा। ठीक है, ऐसे बहुत सारे समिति हैं बनाए गए हैं जो कि जैसे स्वामीनाथन समिति है, जनसंख्या नीति से है, याद रखिएगा, रेखीय समिति है, अप्रत्यक्ष कर से है, इस तरह का बहुत है। जैसे अप्रत्यक्ष कर से कौन है, कराधान, अप्रत्यक्ष कर से अलग है, इस तरह का बहुत सारा है जो कि बनाया गया था। चलिएगा आगे चलेंगे। छत्तीसवां प्रश्न है कि सुशासन पुरस्कार, सुशासन पुरस्कार योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार द्वारा किया गया है? सुशासन जो पुरस्कार है योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार द्वारा की गई है? तो ऑप्शन नंबर ए हरियाणा के द्वारा, हरियाणा सरकार द्वारा किया गया है, याद रखेंगे। चलेंगे आगे की ओर, छत्तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, ज़्यादा डिटेल भी चलेगा और कम भी, याद रखिएगा। रि-, रिफॉर्म नेशन पुस्तक के लेखक हैं, बताइएगा रिफॉर्म जो हैं पुस्तक के लेखक कौन है? आपके सामने चार प्रश्न हैं, तो याद रखिएगा ये पुस्तक जो है आपको गौतम, गौतम चिक, चिकर माने ने लिखा है। कब लिखा है? तो याद रखिएगा ये डेट हमेशा दो हज़ार तेईस में है, नई पुस्तक है, करंट अफेयर का है, याद रखेंगे, याद रखेंगे।
चलिएगा अड़तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। अड़तीसवां प्रश्न है कि उन्नीसवां या देखिए उन्नीसवां नाम शिखर सम्मेलन जो है 2023 का आयोजन कहाँ किया गया, बताइएगा। नाम शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है ये बताएंगे। तो याद रखिएगा नाम शिखर सम्मेलन के अगर स्थापना पूछे तो उन्नीस सौ इकसठ बताइएगा पहली बात, ठीक है, इतना याद रखिएगा। इसके कुल सदस्य की अगर बात करें तो 120 है, याद रखिएगा। और ये 2023 का जो आयोजन हुआ था युगांडा में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा युगांडा में हुआ था, युगांडा में हुआ था, याद रखेंगे। ये अठारहवां सम्मेलन था, जो कि अठारहवां सम्मेलन कब हुआ था? तो याद रखिएगा ये आपको दो हज़ार, दो हज़ार आपको उन्नीस में हुआ था। सोचिए 2019 में हुआ था, अब 2023 में हुआ था आपका उन्नीसवां। अठारहवां जो हुआ उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस में, और उन्नीसवां जो हुआ 2023 में, जो कि युगांडा में हुआ, याद रखिएगा, ठीक है। और उस समय काबुल, उस समय जो था उस समय का डेट हम इसमें नहीं दिया गया, नहीं पता है हमें। चलिए आगे चलते हैं। उनचालीसवां प्रश्न चलेगा, अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित तरुण ढिल्लो का संबंध किस खेल से है? किस खेल से है ये बताइएगा। अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित जो है तरुण ढिल्लो का संबंध किस खेल से है बताएंगे, किस खेल से है संबंधित ये बताएंगे, ठीक है। मतलब कहने का मतलब है कि उसका जो है ना क्लियर नहीं किया था कि 2019 में कहाँ हुआ है, किस जगह होगा, इस तरह से, ठीक है। तो चलिए अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित तरुण ढिल्लो का संबंध किस खेल से है बताएंगे। अर्जुन ढिल्लो का नाम आप जानते हैं तो याद रखिएगा पारा बैडमिंटन, पारा बैडमिंटन से संबंधित है, याद रखिएगा। क्योंकि अर्जुन अवार्ड जो मिला 2023 में उसमें कुल 25 खिलाड़ी को मिला था। किसने? 25 खिलाड़ी को मिला था, जिसमें तरुण ढिल्लो का संबंध भी आता है, मिला था इन्हें भी। चलेंगे चालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। मैन बुकर जो है मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से सम्मानित जॉर्जी गोस गोस्पोदिनोव, याद रखिए दिनोव का संबंध किस देश से है, किस देश से है बताइएगा। जॉर्जी भी हैं, गोस्पोदिनोव का संबंध जो है मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया था, इनको किस देश से संबंधित रखते हैं? तो याद रखिएगा बुल्गारिया का नाम सुने होंगे, बुल्गारिया से संबंधित है। ये दूसरा बार प्रश्न पूछ चुका है, याद रखेंगे। चलेंगे आगे की ओर। आगे की ओर है कि इकतालीसवां प्रश्न का बताइए कि वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है, सबसे आगे कौन रहा है बताइए आतंकवाद में बताइएगा। तो इकतालीसवां प्रश्न आप जानते हैं अफगानिस्तान, अफगानिस्तान जो है बेचारा आतंकवाद में जो है शीर्ष पे रहा है, याद रखिएगा, ठीक है। 2023 का याद रखिए भारत, इनमें भारत का तेरहवां स्थान है। आतंकवाद में अगर पूछा जाए तो भारत का तेरहवां स्थान है। प्रश्न है उच्च शिक्षण, उच्च शिक्षण संस्थाओं की रैंकिंग में किससे, किसे सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय का खिताब दिया गया बताइएगा। मतलब उच्च शिक्षण संस्थाओं की रैंकिंग में किसे सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय का खिताब दिया गया बताइएगा, विश्वविद्यालय का खिताब दिया गया। बयालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे।
बयालीसवां प्रश्न का जवाब तो याद रखिएगा बेंगलोर को, I I S A S C Bangalore को। किसे दिया गया? आई I S C Bangalore को। याद रखेंगे जून 2023 में। चलिएगा आगे चलेंगे। तैतालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तैतालीसवां प्रश्न है कि one way India two, one way India two जो है उपग्रह को किस प्रक्षेपण यान द्वारा प्रक्षेपित किया गया है? बताइएगा किस यान द्वारा प्रक्षेपित किया गया है। तैतालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी लगाया उन्होंने सही लगाया है, L V M three M three द्वारा। याद रखिएगा, याद कीजिएगा इस जो है कब किया गया तो मार्च 2023 में। याद रखेंगे ये 2023 का प्रश्न है। याद रखेंगे मिशन के तहत 36 उपग्रहों को अनेक कक्षाओं में स्थापित किया गया है। याद रखेंगे। ठीक है, आगे चलेंगे चौवालीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। पापुआ न्यू गिनी के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? बताइएगा नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? चौवालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे जेम्स मारेब। याद रखेंगे जेम्स मारेब, याद रखेंगे जेम्स मारेब जो है जो है वो प्रधानमंत्री बने हैं। याद रखेंगे 2023 का अपडेट लेके चलना है, उस समय तक चेंज हो सकते हैं, तो याद रखिएगा। आगे चलेंगे, इसके अगर पूछा जाए पपू पपुआ, याद रखेंगे अगर याद ना हो पपुआ न्यू गिनी कर दीजिएगा, अब पपुआ से याद हो जाएगा, हो सकता है ना, तो पपुआ न्यू गिनी से याद रखिएगा। इसकी राजधानी अगर पूछ, पूछे तो पोर्ट, याद देखिएगा पोर्ट मोर मोरेस्बी, याद देखिएगा मोरेस्बी, पोर्ट मोरेस्बी, याद रखेंगे पोर्ट मोरेस्बी नाम है। मुद्रा अगर पूछे तो कीन लिखिएगा, कीना, याद रखिएगा। मुद्रा अगर पूछते पपू पप्पू न्यू गिनी का तो कीना। चलेंगे पैंतालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। एशियन गेम्स 2023 में भारतीय महिला कबड्डी टीम में टीम ने कौन सा पदक जीता? बताइएगा कौन सा पदक जीता है, बताएंगे। पैंतालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर ए स्वर्ण। क्या? स्वर्ण, याद रखेंगे स्वर्ण, याद रखिएगा स्वर्ण पदक जीते हैं, याद रखेंगे कब, तो 2023 का, याद रखिएगा। ये जो है कबड्डी के क्षेत्र में भाग लिए थे, कौन से कबड्डी के क्षेत्र में, ठीक है, कबड्डी तो आप देखिए रहे हैं, याद रखिएगा। महिला कबड्डी टीम में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक जीता, याद रखिएगा। फाइनल के मुकाबला किसके साथ हुआ था? चीन के साथ हुआ था, जिसमें हमारा भारत जो है जीत गया था और चीन जो है हार गया था। चीनी ताइपे नाम था, चीनी ताइपे, ठीक है, याद रखिएगा, चीनी चीनी ताइपे। चंद्रमा पर सॉफ्ट चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला भारत जो है विश्व का कौन सा देश है? भारत का जो है भारत विश्व का कौन सा देश है? छियालीसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी जिन्होंने लगाया उन्होंने सही लगाया, ठीक है। चलेंगे आगे चलेंगे, सैंतालीसवां प्रश्न का सॉरी प्रश्न का जवाब देंगे। पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति किस भाषा में हुई है? बताइएगा पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति किस भाषा में हुई है, ये जवाब देंगे। क्या देखा, जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी फ्रेंच दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखेंगे।
अड़तालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, निम्न में से कौन कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? कृष्णा नदी का जो है सहायक नदी नहीं है, मतलब सहायक तीन है, एक नहीं होने चाहिए। तो याद रखिएगा, आप बता सकते हैं तो बताइए, बताएंगे। तो वर्धा जो है आपका सहायक नदी नहीं है, पंचगंगा है, घाट प्रभा है, को, कोयना है, याद रखेंगे। अगर चलिए थोड़ी सी जानकारी अगर चाहते हैं कृष्णा नदी के बारे में तो बताइए कृष्णा नदी जो है कहाँ है। अच्छा ये वर्धा जो बताइए, वर्धा आप बताइए कि किसका सहायक नदी है, तो गोदावरी का, याद रखेंगे। बताइए कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है आपके लिए ये प्रश्न है। उनचासवां प्रश्न का जवाब देंगे, निम्नलिखित में, निम्नलिखित में कहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं? कहाँ सदाबहार वन पाया जाता है? उनचासवां प्रश्न का, तो ऑप्शन नंबर सी पश्चिम घाट में पाया जाता है। याद रखिएगा पश्चिम घाट में पाया जाता है, याद रखेंगे। चलिए आगे की ओर चलें, और भी जगह पाया जाता है लेकिन जल्दी जल्दी लेट हो रहा है। लिबरो, लिबरो शब्दावली का संबंध किस खेल से है? लिबरो जो है, लिबरो जो है शब्दावली का संबंध किस खेल से है ये बताएंगे। तो याद रखिएगा वॉलीबॉल का नाम सुने हैं, वॉलीबॉल से, वॉलीबॉल के संबंध है, याद रखेंगे। अगर वॉलीबॉल की बात करें तो बताइए कितने खिलाड़ी होते हैं, बताएंगे आप, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे मान लीजिए बास्केटबॉल में हमारा आपका पाँच है, कबड्डी में ग्यारह होते हैं, कबड्डी में सॉरी सात होते हैं, कबड्डी में शतरंज में दो होते हैं, है ना। उसी तरह बताइए इसमें कितने होते हैं। चलिएगा 51 का आंसर का जवाब देंगे, 51 का आंसर का जवाब देंगे। नमक और रेत के मिश्रण से नमक को अलग करने का सही क्रम कौन सा है? सही क्रम बताइए कौन सा है। अगर नमक को रेत से, रेत के मिश्रण से नमक को अलग करना हो तो सही क्रम क्या है, ये पूछ रहा है, तो बताइएगा। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जिन्होंने ए दिया है, घुलाना है आगे, उसके बाद निस्पंद करना है, उसके बाद वाष्पीकरण करके उसे निकाल देना है, यही प्रक्रिया है, याद रखिएगा। चलेंगे आगे की ओर। ये साइंस का practice sets हमेशा दो बजे चल रहा है आपका, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, तो तैयार रहिए और practice sets करना शुरू कर दीजिए, छोड़िएगा नहीं। और एक चीज़ और, ये practice sets चल रहा है, इसमें डिटेल नहीं देंगे, सिर्फ आंसर की, आंसर का आंसर देंगे, जवाब दीजिएगा। निम्नलिखित में कौन सा विटामिन जो है हमारे शरीर में सूरज की किरणों की सहायता से संश्लेषित होता है? इसका जवाब तो आप नहीं दिए तो समझिए क्या दिए, तो आप जानते हैं इसका आंसर का जवाब आप जानते हैं option number A vitamin D. Vitamin D ही है जो कि सूरज की प्रकाश की सहायता से एनर्जी मिलती है, याद रखिएगा। हड्डी उड्डी मजबूत होता है, याद रखेंगे। थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। चलिए, स्टिल्ट रूट्स मौजूद होता है, स्टिल जो है स्टिल्ट रूट्स जो है मौजूद होता है, किसमें मौजूद होता है ये जवाब देंगे। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने दिया गन्ना और मंग मक्का, याद रखिएगा उन्होंने सही जवाब दिया है, याद रखेंगे। आगे की ओर चलेंगे।
आगे की ओर चलेंगे, 54 का आंसर का जवाब देंगे। एक अवशेषित, एक आवेश, आवेशित चालक जो है पर आवेश होता है, एक आवेशित चालक पर आवेश होता है, क्या होता है बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर, जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया बाहरी सतह, उन्होंने सही दिया है। याद रखिएगा धनात्मक और ऋणात्मक दोनों रूप में, धनात्मक हो या ऋणात्मक दोनों रूप में ऐसा होता है, याद रखिएगा। चलिएगा आगे चलेंगे, 55 का आंसर का जवाब देंगे सुपोषी। याद रखिएगा 55 का आंसर का जवाब है कि बताइए सुपोषी में आंतरिक कोशिका, ठीक है, कोशिकीय ऊर्जा किस रूप में संग्रहित, संग्रहित होता है, किस रूप में संग्रहित होता है सुपोषी में, याद रखिएगा। तो आप जानते हैं मंड, मंड के रूप में, स्टार्च के रूप में, याद रखेंगे, ठीक है। छप्पनवा प्रश्न का जवाब देंगे। छप्पनवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी ईस्ट द्वारा अव्ययी श्वसन का उत्पाद, उत्पाद, उत्पाद है, बताइएगा। श्वसन का उत्पाद है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन ईस्ट द्वारा अव्ययी श्वसन का उत्पाद है, बताइएगा किसके द्वारा, बताएंगे। 56 का आंसर जवाब देंगे। जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया कार्बन डाइऑक्साइड, याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड, शराब और ऊर्जा, ये तीनों के द्वारा जो होता है वही ईस्ट द्वारा अव्ययी श्वसन का उत्पाद है, याद रखेंगे। इसका अगर सूत्र पूछे तो आप क्या जवाब दीजिएगा, मतलब ईस्ट में जो अगर पूछे जो अव्ययी जो श्वसन कार्बन है, कार्बन डाइऑक्साइड, अगर इथेनॉल है, ऊर्जा पैदा करता है, इस तरह का है, तो उसका सूत्र बहुत लंबा है, ठीक है। इसे पीडीएफ के रूप में हम दे देंगे, पढ़ लीजिएगा, ठीक है, सिर्फ practice sets में। चलिए फटाफट जवाब देंगे। 25 क्वेश्चन है, इस, इसमें, इसमें कौन परगना, ठीक है, परागण को संदर्भित करता है, परागण को संदर्भित करता है मेरे दोस्त, बताइएगा इसमें कौन जो है परागण को संदर्भित करता है। आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे, फटाफट जवाब देंगे मेरे दोस्त, फटाफट जवाब देंगे, एनर्जी के साथ जवाब देंगे। जवाब दीजिए ऑप्शन नंबर सी परगन कोश, याद क्या पराग कोश, सॉरी परगन कोश बोल दिया, परागन है, परगन कोश से वर्तिकाग्र में पराग का स्थानांतरण होता है, याद रखेंगे, याद रखिएगा। 57 का आंसर यही होगा, ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने दिया उन्होंने सही। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताइएगा। क्लिनिक, क्लीन, क्लिनिकल, याद रखिएगा क्लिनिकल थर्मामीटर की सीमा कितनी होती है मेरे दोस्त, बताइएगा। 58 का आंसर का जवाब देंगे जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया 35 डिग्री से 42 डिग्री सेल्सियस, याद रखेंगे। बताइएगा 59 का आंसर का जवाब देंगे, 59 का आंसर का जवाब देंगे। गैस के अणुओं में, गैस के अणुओं की गति ऊर्जा बढ़ जाती है, गैस की जो है अणुओं की गति ऊर्जा बढ़ जाती है। 59 का आंसर का जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा जिन्होंने दिया उन्होंने तापमान में वृद्धि हो जाती है, इसी का कारण, याद रखेंगे। 60 का आंसर का जवाब देंगे। 60 का आंसर है इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रिक हीटर में, इलेक्ट्रिक हीटर में परिवर्तित होता है, इलेक्ट्रिक हीटर में क्या परिवर्तित होता है ये जवाब देंगे। 60 का आंसर का जवाब देंगे। नौवां सेट प्रैक्टिस कर रहा है मेरे दोस्त, याद रखेंगे। तो याद रखिएगा विद्युत ऊर्जा उष्मीय ऊर्जा में, याद रखिएगा विद्युत ऊर्जा उष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे, विद्युत ऊर्जा उष्मीय ऊर्जा में हो जाता है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, याद रखिएगा जैसे कि जब विद्युत हीटर से विद्युत धारा प्रवाहित होता है ना, उसी तरह।
चलेंगे, आठवां प्रश्न है, ई एन टी कान नाक गला डॉक्टर उपयोग करते हैं। एन ई माने ई माने क्या होता है बताइए, I N माने क्या होता है नोज, टी माने क्या होता है, टी माने गला, टी को क्या बोलते हैं थायराइड, बताइएगा, बताइए इसमें उपयोग करते हैं कौन करता है कान नाक या गला को चेक करने के लिए कौन से दर्पण का उपयोग करता है बताएंगे। आप जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं, ऑप्शन नंबर बी अवतल दर्पण का उपयोग करता है मेरे दोस्त, याद रखिएगा। चलिए 62 का आंसर का जवाब देंगे। दहन एक प्रतिक्रिया है, दहन एक प्रतिक्रिया है जिसमें एक पदार्थ के साथ प्रतिक्रिया करता है, बताएंगे। दहन एक प्रतिक्रिया है जिसमें एक पदार्थ के साथ प्रतिक्रिया करता है। 62 का आंसर का जवाब देंगे। जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी ऑक्सीजन दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है, ठीक है, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी उन्होंने सही जवाब दिया है। तिरसठवां प्रश्न का जवाब देंगे। तिरसठवां प्रश्न का जवाब दीजिए, पानी को जीवाणु रहित करने के लिए प्रयुक्त अधातु बताइए, प्रयुक्त अधातु बताइए कौन सा होगा। धातु पे मैंने करवाया, धातु पे नहीं करवाया, करवा दूंगा लगता है, बताइए, बताइएगा मेरे दोस्त। तिरसठवां प्रश्न का क्लोरीन होता है जो है आपका, याद रखिएगा, जीवाणु रहित करने के लिए प्रयुक्त अधातु जो है क्लोरीन होता है, याद रखेंगे। चौसठवां प्रश्न का जवाब देंगे। चौसठवां प्रश्न का जवाब देंगे, आभूषण बनाते समय सामान्यतः सोने के साथ मिश्र धातु हैं, कौन सा सोने के साथ मिश्र धातु होता है ये बताएंगे। तो आप जानते हैं सोने के साथ आप तांबा का भी उपयोग मिश्र मतलब मिलाते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे चलिएगा, पैंसठवां प्रश्न का जवाब देंगे। पैंसठवां प्रश्न है कि बोतल और जार बनाने के लिए कांच जैसी सामग्री को बदलने के लिए किस प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है, किस प्लास्टिक का उपयोग करते हैं, ये जवाब देंगे। किस प्लास्टिक का उपयोग करते हैं, तो याद देखिए option number A poly polyethylene terephthalate, याद देखिए पी ई टी के नाम से जाना जाता है, याद देखिए पेट के नाम से जानते हैं। पॉली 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 याद देखिए, तोड़ना सीख जाइए, पॉली इथ, इथाइलिन, याद देखिए पॉली इथाइलिन, क्या बोलेंगे, पॉली इथाइलिन टेरेफेथेलेट, या देखिए फ्लेथलेट, या देखिए टेरेफ्लेथलेट, ऐसे बोलेंगे तो याद हो जाता है। देखिए जैसे मान लीजिए हम ही उच्चारण करने में थोड़ी दिक्कत हो, तोड़ दिए वर्ड को, याद हो गया है ना। तो ज़्यादातर है कि तोड़ने से वर्ड याद हो जाते हैं। ये मैंने पुराना तरीका देखा है बहुत अच्छे तरीके से। इससे क्या होता है कि ऑप्शन भी हमारा जो है ना एकदम सटीक लग जाता है। किसी ध्वनि के पीच को, ठीक है, किसी ध्वनि के पीच को किसके द्वारा मापा जा सकता है, बताइए। किसी ध्वनि के पीच को जो है किसके द्वारा मापा जाता है ये बताइएगा। 66 का आंसर का जवाब देंगे। तो आपको पता है आवृत एच जेड, याद रखिएगा आवृत क्या एच जेड से नापते हैं, क्या सही मैंने बोला? नहीं, फ्रिक्वेंसी से नापते हैं। कैसे नापते हैं, तो याद रखिएगा फ्रिक्वेंसी से नापते हैं। एच जेड मैंने किसके बोला बताइए, क्या है आवृत का एच जेड बताइए, तो बताइएगा आपके सामने आंसर है, जवाब देंगे। तो याद रखिएगा आवृत फ्रिक्वेंसी कहते हैं इसे, याद रखेंगे।
ध्वनि का जो एच डैश था ना, वो ध्वनि का क्या था बताइएगा? हार्टस। निम्नलिखित में से कौन रक्त के प-, संचालन में मदद करता है? रक्त के संचालन में कौन मदद करता है ये बताइए। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताइएगा। 67 का आंसर का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर ए एरिथ्रोसाइट। याद रखिएगा एरिथ्रोसाइट जो है रक्त के संचालन में मदद करता है। याद रखिएगा 68 का आंसर का जवाब देंगे। इसमें कौन बल की इकाई नहीं है? इसमें कौन सा बल का इकाई नहीं है ये जवाब देंगे। कौन सा है जो की बल का इकाई नहीं है? ऑप्शन नंबर सी जूल। याद रखेंगे जूल। याद रखेंगे 69 का आंसर का जवाब देंगे। 69 का आंसर का जवाब देंगे। एक मीटर का 10 लाखवां भाग होता है, 10 लाखवां भाग होता है। 69 का आंसर का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर बी माइक्रोमीटर। याद रखेंगे माइक्रोमीटर। याद रखेंगे सत्तरवां प्रश्न का जवाब देंगे। 70 प्रश्न का जवाब दीजिए। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा एक नाभिकीय का भाग नहीं है? नाभिकीय का भाग नहीं है। कौन सा जो है नाभिकीय का भाग नहीं है मेरे दोस्त? नाभिकीय का भाग नहीं है कौन सा? सत्तरवां प्रश्न का जवाब देंगे जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया सेंट्रोसोम। याद रखिएगा वो नाभिकीय का भाग नहीं है। याद रखेंगे। आगे चलेंगे। अठारहवां प्रश्न है, किन रसायनों के जैव आवर्धन से मानव में मिल, जो मानव में मिनी माता तथा ईटा इटाई रोग उत्पन्न होता है? किस जो है जैव अव, जो अव, अवधारण जो होता है ना मानव में, जो मिनी माता ईटा इटाई रोग उत्पन्न होता है, किस कारण से होता है, किसकी कमी से हो जाता है? तो मरकरी और कैडमियम, मरकरी की कमी से मिनी माता, ईटा इटाई कैडमियम के कारण से। ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है। याद रखिएगा। चलिए बहत्तरवां प्रश्न का जवाब देंगे। दो प्रश्न और हैं, तीन प्रश्न। बहत्तरवां प्रश्न का जवाब दिए, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायुमंडल द्वारा संचारित होता है? संचारित होता है बताइएगा, संचारित, संचरित होता है बताइएगा। तो क्षय रोग और निमोनिया, याद रखेंगे क्षय रोग और निमोनिया, ऑप्शन नंबर सी, ये दो रोग जो हैं वायु द्वारा संचरित होते हैं। चलिए तिहत्तरवां प्रश्न बताएं, निम्नलिखित में से कौन सा गर्म रक्त वार्म ब्लड वाले जंतुओं का समूह है? कौन सा गर्म जो रक्त होते हैं वाले जंतु का नाम बताइए, कौन है समूह का नाम बताइए कौन सा है? तो याद रखिएगा वो होते हैं पक्षी। याद रखिएगा पक्षियों में होता है। याद रखेंगे ऑप्शन नंबर डी सही होता है। याद रखिएगा चौहत्तरवां प्रश्न का जवाब देंगे। चौहत्तरवां प्रश्न है कि शरीर का कौन सा अंग जो है ग्रोथ, कौन सा अंग जो है ग्रोथ हार्मोन्स रिलीजिंग फैक्टर पैदा करता है? याद रखेंगे जी एच आर एफ पैदा करता है। याद रखिएगा ग्रोथ हार्मोन्स रिलीजिंग फैक्ट्री पैदा करता है, फैक्टर पैदा करता है, ये बताइएगा। जी एच आर एफ पैदा करता है, बताएंगे कौन सा। 74 का आंसर का जवाब देंगे मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी हाइपोथैलेमस। याद रखिएगा हाइपोथैलेमस ही है जो कि हमारे जी एच आर एफ को पैदा करता है। याद रखेंगे 75 का आंसर क्वेश्चन और ये अंतिम प्रश्न है पचहत्तरवां प्रश्न। और मैथ का और रीजनिंग का जो है 4 बजे चलता है मेरे दोस्त, आज नहीं हुआ क्योंकि ये कल संडे को वीकली आपके साथ हो जाएगा।
याद रखिएगा, विकासवादी सिद्धांत के अनुसार एक नई प्रजाति का गठन सामान्यतः किसके कारण होता है? किसके कारण होता है, ये जवाब देंगे। 75 का आंसर का जवाब देंगे। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी, कई पीढ़ियों में विविधताओं का संचय होने के कारण होता है, याद रखेंगे। और आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कीजिए, जहाँ पे थोड़ी गलती हो क्षमा करेंगे, लेकिन मैं कोशिश किया हूँ कि बेस्ट दूँ। और आपका जो है मंडे को practice set ट्रेन होगा, उससे कल जो है आपका एशियाई का ही होगा, लेकिन वो दोनों मिक्स होंगे। बिहार ssc वाले के लिए भी होगा और एशियाई को तैयारी करते हैं उनके लिए एक शॉर्ट ट्रिकियल होगा, जो कि practice sets ही होंगे लेकिन महामैराथन के रूप में होगा, मतलब एक प्रैक्टिस या दो प्रैक्टिस मिक्स होंगे, ठीक है, और स्पीड में करवाया जाएगा। तो आप लोग तैयार हो जाइए संडे को। एक टाइम बता दूंगा जो कि शॉर्ट वीडियो डालकर कि किस टाइम पे ला रहा हूँ, महामैराथन टाइप का लाऊंगा जिसमें फास्ट स्पीड में किया जाएगा। 80 क्वेश्चन सिर्फ Gk का, तो आप तैयार हो जाइएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।